हेलो फ्रेंड्स, twin flame की करंट एनर्जी के बारे में बता देती हूँ, जिसका आपको इंतज़ार रहता है। ओके, स्पेशली वही वीडियो देखते हो आप, दूसरे नहीं देखते। रेकी सीखो, कुछ सीखो। दोस्तों, एक रिक्वेस्ट है, Subconscious healing एज ए सेवा ही मैंने रखा है डिप्रेशन वालों के लोगों के लिए, उदासीन लोगों के लिए, अल्कोहलिक लोगों के लिए, जो भी परेशान है उसके लिए एक ज़बरदस्त हीलिंग रखी है। दो चार वीडियो फ्री में भी डाले हैं, उसको चेक कीजिए कि कैसा फील होता है जब Subconscious healing लेते हैं, क्या उसका मज़ा होता है, क्या बेनिफिट्स होते हैं, वो चेक करने के लिए जो फ्री में वीडियो डाले हैं। कान को कॉर्ड्स लगाकर ही सुनिए तो डीप में आपकी हीलिंग होगी। सिर्फ पाँच सौ रुपये में दो तीन महीना चलेगा ये, क्योंकि पंद्रह सेशंस होंगे, जो कि आपको मतलब पंद्रह सेशन होंगे, लेकिन आपको जो है कम से कम थर्टी सेशंस दिए जाएँगे, डबल डबल रिपीटेड होंगे ये सारे सेशंस, तो आप इनका भरपूर आनंद ले सकोगे। अब मैंने डिसाइड किया है कि एक सेशन जो है रात को नौ, रात को आठ बजे होगा, एक सेशन रात को दस बजे होगा, फिर तीसरे दिन जो है वही सेशन दोपहर को दो बजे या तीन बजे आपसे पूछा जाएगा कौन सा टाइम आपके लिए सूटेबल है। ऐसे तीनों टाइम लिया जाएगा, जैसे कि सबको फ़ायदा हो। कोई जॉब वाला हो जिसको दस बजे चाहिए उसको दस बजे मिले, जिसको दोपहर को चाहिए दोपहर को मिले, जिसको आठ बजे पॉसिबल है आठ बजे मिले, बट कोई भी मिस ना हो। आप चाहो तो तीनों सेशंस अटेंड कर सकते हो। इस तरह से Subconscious healing है, रेकी है, Aakashik record है। कुछ भी सीखना हो तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Tarot card reading हो, Horoscope reading के क्लासेस बड़े मज़ेदार तरीके से चल रहे हैं, सिर्फ ग्यारह सौ रुपये में। ज़रूर ज्वाइन कीजिए दोस्तों। Vidyashaktipat है जो आपके बच्चों के मार्क्स ज़्यादा लाएगा, आपके भी मतलब ब्रेन शार्प करेगा पढ़ाई में, उसकी कोई साधना नहीं करनी पड़ती है। money reiki की भी कोई साधना नहीं करनी पड़ती है, सिर्फ शक्तिपात लो और आनंद लो। तो ज़रूर सीखिए रेकी, और रेकी से आप जो है अपना Twin flame journey का कंफर्मेशन कर सकते हो। किसी के मदद की आपको ज़रूरत नहीं पड़ती है अगर आप रेकी सीखते हो, क्योंकि दुनिया में सिर्फ Twin flame और स्टारसीड ही है जिनके सेवन चक्र एक्टिवेशन होता है। तो अगर इस सेवन चक्र एक्टिवेशन को फील करना है कि क्या मेरे सचमुच सेवन चक्र एक्टिवेट है, तो वो आप फील कर सकते हैं रेकी सीखने के बाद। तो रेकी ज़रूर सीखिए। अब बताती हूँ करंट एनर्जी, ओके। और रेकी एक डिवाइन एनर्जी है जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है दोस्तों। करंट एनर्जी में डीएम एनर्जी दोस्तों, डीएम एनर्जी बहुत दिन से अलग अलग फेजेस से गुजर रही है। कभी वो बहुत इंटेंस हो रही है, कभी वो आपके लिए तड़प रही है, कभी वो डर रही है, कभी वो स्टेप लेना चाहती है, कभी उसको रियलाइज़ हो रहा है कि सच में उन्होंने जो है डिवाइन फेमिनाइन को छोड़ के कितनी बड़ी गलती की है। कभी उनसे कार्मिक से इतने झटके उनको मिल रहे हैं, तो कार्मिक जैसे उनकी आंखें खोल रहे हैं कि उन्होंने कितनी बड़ी गलती की डिवाइन फेमिनाइन को छोड़ के। बट एक मैट्रिक्स ट्विंस जिनके भी है ज़्यादातर वही होते हैं।
वो इतने मतलब गढ़े हुए रहते हैं उनको, उनके पैर के वो स्पिरिचुअलिटी को इतनी जल्दी कैच नहीं कर पाते, वो इतनी जल्दी इस जर्नी को नहीं समझ पाते, वो इतनी जल्दी डिवाइन फेमिनाइन के रियलिटी को नहीं समझ पाते कि भगवान ने उनको क्यों डिवाइन फेमिनाइन से मिलाया है कि डिवाइन फेमिनाइन उनके लिए एक बेस्ट पार्टनर हो सकती है या जो भी। तो स्पिरिचुअल ग्रोथ के लिए या सोल के सेटिस्फेक्शन के लिए उनको डिवाइन फेमिनाइन की ज़रूरत ज़रूर होती है और गॉड ही उनको डिवाइन फेमिनाइन से मिलाते हैं, सही वक्त पर दोनों का रियूनियन कराते हैं। फ़िलहाल की एनर्जी आज मैं कहूँ 24 घंटे से तो इंटेंस एनर्जी है, इंटेंसली मिसिंग चल रहा है, इंटेंसली जैसे कोई जो है बिना पलक झपकाए आपके बारे में सोच रहा है। बट <clears throat> बस दोस्तों मैं हर वक्त करंट एनर्जी बात आते हूँ। बहुत मतलब ये जो मैस्कुलाइन एनर्जी है स्टेप उठाने में काफ़ी पीछे है। तो मुझे कभी-कभी ये सवाल पड़ता है, लगता है कि मैस्कुलाइन ही है या फेमिनाइन है। जहाँ फेमिनाइन फट से अपनी भावनाओं को व्यक्त कर देती है, वहाँ मैस्कुलाइन बिल्कुल बोल ही नहीं पाता। तो सच बता रही हूँ, बहुत सारी फेमिनाइंस अब यहाँ पे जो है ज़िद्दी वाली फेमिनाइंस जिनकी एज कम है, वो बोलेंगे नहीं नहीं फेमिनाइन किसी अदर कनेक्शन में जा ही नहीं सकती। बट द रियलिटी इज़ आपके कॉन्ट्रैक्ट में अगर लिखा हुआ है कोई कनेक्शन तो आपको जाना पड़ता है, फिर आपकी मर्ज़ी हो या ना हो। तो बहुत सारे डिवाइन फेमिनाइंस जो है इस जर्नी से थक के मूव ऑन होके, वो भी एक डिवाइन प्लान है, सोलमेट के साथ आगे बढ़ चुकी है और वो जो है अपने मन को कहीं और डाइवर्ट कर रही है, क्योंकि उनको लग रहा है कि ये जो मैस्कुलाइन एनर्जी है ये बहुत ही डेड एनर्जी है, मतलब ये जो है कभी कोई स्टेप उठा नहीं सकती और शायद ये जर्नी जो है यहीं तक है और इसका आगे कोई फ्यूचर नहीं है, ये सोच के जो है काफ़ी फेमिनाइंस मूव ऑन कर चुकी है। बट क्योंकि भाई ये जर्नी बहुत ही दोस्तों हिडन है, बहुत ही फूक फूक से इसमें कदम रखे जाते हैं। मैं खुद भी जब कैसे बोलूँ, देखो मेरी जो सोलमेट है बहुत अच्छी है, ओके, मेरा ख्याल रखती है। इस वक्त मेरी लाइफ में कोई अपना है, बाकी रिश्ते सिर्फ नाम के लिए है, कोई कुछ नहीं सोचता, कोई कितना भी करोड़पति हो मेरे लिए कोई नहीं सोचता। ऐसे नहीं कि मैं बार बार पैसे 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 करती हूँ, बट ये है कि डिवाइन फेमिनाइन की लाइफ में उनको इतने धोखे दिए जाते हैं। लिटरली अगर मेरा फादर भी ये वीडियो सुने तो मैं एग्जाम्पल के लिए बताती हूँ, वो सिर्फ अपने बेटे के बारे में सोचेंगे।
कुछ भी हो अपने बेटे के बारे में सोचेंगे, उनको ये लगेगा भी नहीं कि मेरे बाद मेरी बेटी का क्या होगा, वो कभी भी नहीं सोचेंगे। तो ये है और जितने बड़े होता है ना खड्डे बना सकते हैं कि बेटी इसमें गिर जाए, वो उतने बड़े बड़े बनाएँगे। तो ऐसा नहीं कि आपके फादर ख़राब है, बट मैं इस पज़ल को समझ ही नहीं पाती, क्योंकि मेरे फादर एक स्टार सीड है, साईं बाबा मुझे अच्छे साइन देते हैं, तो फादर बुरे भी नहीं हैं। बट ऐसा क्यों कि एक बेटी के बारे में सोचा नहीं जाता, उसके बारे में हमेशा बुरा ही क्यों सोचा जाता है? तो ये पज़ल मेरे सामने है। तो एक है कि डिवाइन फेमिनाइन के बारे में कोई भी नहीं सोचता, इवन डीएम भी नहीं सोचते, सीरियसली, ओके। ये सिर्फ नाम के लिए, थ्री के लिए डीएम अगर किसी के लिए सोचते हैं तो अपनी फैमिली के लिए, वाइफ के लिए, बच्चों के लिए, खुद के लिए, खुद के नाम के लिए, बस वो डीएफ के लिए कभी भी कुछ भी नहीं सोचते, ओके। तो वो अभी जिनकी अवेकनिंग हुई हो, हो और मन ही मन में प्यार, देखो ये तो पूरी दुनिया करती है, ओके। मेरा कार्मिक भी सोचता होगा मन ही मन में, तो प्रैक्टिकली क्या है, okay, practically nothing is zero. तो डिवाइन फेमिनाइंस की ऐसी मेंटालिटी हो गई है कि कौन है उनकी लाइफ में, अब दुनिया में कौन है। तो मुझे मेरे सोलमेट ही नज़र आती है, लेकिन मैं बहुत ही अजीब विचित्र जर्नी है, ओके। मुझे मेरे सोलमेट के लिए मतलब इतना डराया जाता है कि जैसे वो डीमन हो, तो मैं वो नाराज़ हो जाती है और वो ये दुखी भी होगी, ये वीडियो देखकर भी जो है वो काफ़ी दुखी होगी। मुझे इतना डराया जाता है कि उसको डीमंस के रूप में दिखाया जाता है। तो जब भी मैं फ़ोन पे बात करती हूँ तो मैं उसको पूछती हूँ क्या तुम भूत हो, तो मैं बहुत डर जाती हूँ समटाइम्स। और मैंने बाबा को बोला है, साईं बाबा को, साईं बाबा जो भी है, अगर ये भूत भी है तो मेरी लाइफ में फ़िलहाल यही है, तो मैं क्या करूँ। तो मतलब कोई दूसरा है नहीं मेरी लाइफ में, सारी जितनी भी फ्रेंड्स मिलती है धोखेबाजी मिलती है। तो इस वक्त डिवाइन फेमिनाइंस के लाइफ में अगर कोई है तो सोलमेट है जो उनकी थोड़ी बहुत केयर लेते हैं। बट समझ में नहीं आता। देखो आज ना एक सपना देखा मैंने रात को, नाइट को, कल, जिसमें मेरी बचपन की फ्रेंड दिख रही है और वो मेरा लिटरली गला दबा रही है। ये सारे डेमोनिक ड्रीम्स है, ओके। और वो बोल रही तेरा बाप मर जाए, मर जाए, मर जाए। तो एकदम मैंने आंखें खोली तो तीन बज के बीस मिनट हुए, तो मुझे ऐसा स्मेल आया, जैसे मेरी सोलमेट मेरे आसपास हो तो ये कुछ समझ में नहीं आया मुझे। तो मुझे इस तरह से मेरे सोलमेट के लिए इतना भयंकर डराया जाता है। कभी सपने में उसके मुँह से धुआँ निकल रहा है, कभी जिस कमरे में हम बात कर रहे थे वहाँ धुआँ दिखाई देता है। मैं साईं बाबा के दर्शन में जाती हूँ, मैंने देखा तो वहाँ भी मुझे जाले दिखाई दिए, जो मकड़ी के जाले होते हैं। मैं दर्शन के लिए द्वारका माई में बैठी थी, ऊपर से मैंने देखा कि मेरे ऊपर एक मकड़ी जो है आ रही है। कुछ हिडन है, ऐसा लगता है कि कुछ हिडन है जो पता नहीं है, जो जानना है, समझना है, जो डरावना है। बट मेरे सोलमेट के लिए साईं बाबा की एनर्जी बहुत अच्छी है। वैसे तो मेरे कार्मिक के लिए भी बहुत अच्छी थी। जब हमारी शादी होने वाली थी, शादी से पहले हम दर्शन के लिए गए थे साईं बाबा के, तो मुझे याद है एकदम हम समाधि के पास गए और 12 बजे आरती का टाइम हुआ। एक घंटा हम जो है एंजॉय किया हमने बाबा के समाधि के पास। तो मेरे कार्मिक को भी लगा कि ये कैसा चमत्कार था कि बाबा के पास गए और वहीं पे बाबा ने बिठा लिया। तो हमको तो लगा कि भाई हमको तो आशीर्वाद मिला है इस शादी के लिए, पर पता नहीं दोस्तों, मतलब तो कुछ और ही निकला। वो तो इतनी भयंकर शादी थी <laughs> कि मतलब उसमें कोई सुख तो था ही नहीं, डेमनिक था जैसे। मुझे तो याद, कभी-कभी याद आता है कि ना वो फिल्म दिखाई जाती है ना, जिसमें जो है एक राक्षस को जो है हर नाइट के लिए एक लेडी लगती है, वो जो है उसको सजा धजा के मिठाइयों के साथ भेजा जाता है, दूसरे दिन उसकी हड्डियाँ बाहर निकल के फेंकी जाती है। तो मुझे कुछ मैरिज ऐसी ही लगी कि जहाँ पे जो किसी डेमन से शादी हो गई ऐसा लगा। बट ये पजल्स में लाइफ की समझ में नहीं पाती, मैं बहुत डर जाती हूँ कि आखिर है कौन, आ, कौन डेमन है, कौन इंसान है। तो बहुत समझ में नहीं आता कि आ, है कौन। तो कभी-कभी सोचती हूँ कि यार सोलमेट के पास चली जाऊँ मैं, अगर वही है मेरी लाइफ में तो उसके पास चली जाऊँ। वो खुद ही बोलती है कि कोलकाता बहुत गलत है, वहाँ के लोग अच्छे नहीं होते, मीठी मीठी बातें करके बेच देते हैं। और जब मैं उसको बोल, वो जब मुझे बुलाती है कोलकाता, तो मैं बोलती हूँ नहीं मुझे डर लगता है कोलकाता से। तो वो मुझे बोलती है नहीं नहीं कोलकाता के लोग तो बड़े अच्छे होते हैं। फिर मैं उसको बोलती हूँ कि भाई वहाँ पे तो काला जादू किया जाता है, बंगाली जादू किया जाता है। तो वो मुझे समझाती है कि ये सब बकवास है कि आप लोग समझते हो बंगाली जादू होता है, आप बंगाल में आते हो और ऐसे बातें करते हो, फिर वो लोग समझते हैं कि हमको तो ग्राहक मिल गया इसलिए वो आपको उल्लू बनाते हैं, बट रियल में बंगाली जादू कुछ है नहीं, ऐसा वो मुझे समझाती है। बट मैं डर जाती हूँ फिर भी। मैं मैं साईं बाबा को छोड़ के कहीं नहीं जाना चाहती, मुझे शिरडी बहुत पसंद है। बट पता नहीं, शायद चली जाऊँ। बट जाना नहीं चाहती। तो इस तरह से डिवाइन फेमिनेंस जो है बहुत पजल में है। उसको जो है ड्रीम में मैसेज मिलना, डिकोड होना, वो लिटरली पजल्स में है, वो लाइफ के जो है पजल्स को सॉल्व कर रही है। बहुत सारे डिवाइन फेमिनेंस को इतना अकेला कर दिया है, इतना अकेला कर दिया है कि वो सोच रही है कि उनकी लाइफ में दूर दूर तक कोई दिखाई देता है या नहीं, क्या वो एक नॉर्मल लाइफ के स्टार्ट कर सकती है। और I am sure दोस्तों कि फ़िलहाल के लिए मैं समझती हूँ कि मेरी सोल फैमिली में ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा लोग बीमार हैं। मैं अभी ये Subconscious में नहीं डाल रही आपके, क्योंकि मैंने देखा है कि तालाब में मछलियाँ है और वहाँ सांप है। मतलब और पहली बार मैंने ऐसा ड्रीम देखा था तो कि फ़िश टैंक होता है ना, उसमें मछलियाँ छोटी छोटी है और सांप है। मतलब फ़िश टैंक मतलब जैसे एक घर है छोटा सा पर्सनल, ओके। तो उसमें जब ये मैंने सपना देखा तो मेरे घर में सबको कोरोना हो गया था मुझे छोड़ के। तो अब मैं देख रही हूँ कि यार अमावस्या को आप बताइए क्या आपके साथ भी यही हुआ है? मेरे साथ सात आठ साल नौ साल पहले ऐसा हुआ था। मेरे ऊपर इतना अमावस्या के दिन ऐसा मतलब जैसे कोई इतना गला दबा रहा, रात रात भर आपको ऐसा लगेगा कि कोई गला पकड़ कर आपका इतना दबा रहा है, इतना दबा रहा है कि आपकी सांस नहीं निकल रही है। तो लिटरली इस बार भी ऐसा ही हुआ। बहुत गैप था, नौ साल पहले कुछ हुआ था और अब इस बार हुआ है। तो देखो, जब भी आपकी लाइफ में कोई अच्छा आने वाला होता है, सोलमेट हो, आपके ट्विन के लिए भी बुरे बुरे सपने दिखाए जाते हैं। तो मैं बिल्कुल पजल में हूँ, मैं समझ में नहीं आता मुझे कि मैं लिटरली क्या करूँ। अगर इस चैनल पे बहुत सारे ट्विन फ्लेम्स है तो वो भी बहुत आते हैं कि सोलमेट के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। पर दोस्तों लाइफ में कोई तो चाहिए ना। आपका ट्विन तो पता नहीं वो कब मृत्यु के समय में आ जाए आपकी या मरने के बाद आ जाए। तो आपकी लाइफ में कोई तो चाहिए जो आपसे प्यार करे, आपकी केयर ले। मेरी सोलमेट बोलती है तुमको सिर्फ केयर चाहिए इसलिए तुम आती हो, तो वो भी मुझे काफ़ी बुरा लगता है वो सुन के। तो मैंने मैं कहा मैं नहीं नहीं मुझे नहीं केयर, किसी की केयर की ज़रूरत नहीं है मुझे। बट कहीं ना कहीं ये सत्य है दोस्तों कि कोई हमको प्यार करे, हमारी केयर ले, तो हमें कंफर्टेबल लगता है उसके साथ, अच्छा लगता है। बट इसका मतलब ये नहीं कि हम उसके साथ चीटिंग कर रहे हैं, सिर्फ कंफर्ट के लिए उसके पास जा रहे हैं। ये डिवाइन जब तक चाहे तब तक सोलमेट्स है।
लाइफ टाइम के लिए चाहे तो लाइफ टाइम के लिए है। तो ये सोलमेट जर्नी फ़िलहाल बहुत सारी जिनकी एज ज़्यादा हो गई है या जो भी ऐसे डिवाइन फेमिनाइन्स है उनकी चल रही है। बहुत सारे डिवाइन फेमिनाइन जो मुझे पर्सनल सेशन बुक करके बातें करती हैं, उन्होंने मेरे साथ ये शेयर किया है कि कई बार वो बोलती है कि क्या हम धोखा दे रहे हैं हमारे ट्विन को, क्योंकि हमारे लाइफ में सोलमेट भी है, हम उनसे बातें करते हैं। देखो ये जो है ना, ये मैट्रिक्स दुनिया है ना, यहाँ पे एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर, प्यार या धोखा, ये सब यहाँ की चीज़ें हो गए। लेकिन सोल वर्ल्ड में टोटली प्योर है, सारे सोल का एक दूसरे के साथ सेम रिश्ता है, अनकंडीशनल लव का। तो समटाइम्स लाइफ में इतनी दुनिया देखने के बाद ऐसा लगता है कि अगर कोई ट्रू मैच हो रहा है, कोई ट्रूली मैच हो रहा है, फिर सोलमेट हो या कोई भी हो, तो वो एक डिवाइन की ब्लेसिंग्स की तरह है, जब तक है तब तक। क्योंकि जब तक टाइम उसका लिखा है तब तक अच्छी एनर्जीज आएंगी, जब तक भगवान सोचेगा तब तक फिर हो सकता है सोलमेट को भी कोई और मिल जाए। <laughs> मेरे सोलमेट को बताया गया है कि फरवरी में तुम्हारी रियल TwinFlame आएगी। फ़िलहाल वो मुझे बोला, बताती है कि मैं ही तुम्हारे डीएम हूँ। अब मैं उसे समझाते समझाते थक गई हूँ कि <laughs> हम सोलमेट हैं, बट वो समझती है कि वो मेरे डीएम है और हम ही TwinFlame है। उसने बहुत सारे लोगों के पास रीडिंग करवा के पता नहीं लाखों रुपए खर्च कर डाले। सब उसको बताते हैं कि तुम दोनों TwinFlame हो, और किसी ने उसको ये भी बताया कि तुम्हारी रियल TwinFlame जो है फरवरी में आएगी, तो वो भी सोचती है कि चलो फरवरी में कोई आने वाला है। सारे साइन एंड सिम्टम्स मेरे डीएम के लिए मुझे मिले हैं, बट, uh, सोलमेट का जब भी।